नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नम्रता। ऐसा बहुत कम होता है जब सियासी मैदान के दिग्गज नेताओं का कोई दूसरा रूप देखने को मिले। हर वक्त राजनीति में डूबे रहने वाले ये Politicians बहुत कम ही इससे अलग दिखाई देते हैं। यही वजह है कि अगर ऐसा कुछ भी सामने आता है तो फिर उसकी खूब चर्चा होती है। अब ऐसा ही एक जबरदस्त वीडियो हम आपको दिखाने जा रहे हैं। Social Media पर Share किए जा रहे इस वीडियो में आपको Punjab के मुख्यमंत्री कैप्टन Amarinder सिंह दिखाई देंगे, वो भी अलग अंदाज में। जी हां, इस वीडियो में Punjab के CM ना किसानों की बात कर रहे हैं, ना बीजेपी पर तंज कस रहे हैं, ना ही Congress की खूबियां गिनवा रहे हैं। इस बार तो CM साहब गीत गा रहे हैं। दरअसल हाल ही में Amarinder सिंह की पोती की शादी हुई है। इस शादी समारोह के दौरान ही Amarinder सिंह इतने भावुक हो गए कि विदाई से पहले इस तरह से गीत गाते हुए नजर आए।
रख डोली नी मां सानू अज दी घड़ी रख डोली नी माए मेरी, अज दी घड़ी रख डोली नी मां। डोली च विछिया केस नी मां सानू दिता पराया देस नी मां। माफ करी जे मैं रोई नी मां सानू अज दी घड़ी रख डोली नी माए मेरी, अज दी घड़ी रख डोली नी मां।
Congress के दिग्गज नेताओं में शुमार और Punjab के मुख्यमंत्री पद पर बैठे कैप्टन Amarinder सिंह का ये वीडियो जैसे ही Social Media पर आया, तुरंत छा गया।
डोली च लगड़े हीरे नी मां सानू विद्या करेंदे साडे वीरे नी मां।
दरअसल इस वीडियो को अर्शदीप कौर नाम की यूजर ने ट्विटर पर साझा किया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, CM साहब ने जो गीत गाया वो आमतौर पर Punjab में डोली उठाने के वक्त गाया जाता है।
रख डोली नी मां अज दी घड़ी रख डोली नी माए मेरी, अज दी घड़ी रख डोली नी मां। डोली च विछिया केस नी मां, सानू दिता पराया देस नी मां। अज माफ करी जे मैं रोई नी मां, सानू अज दी घड़ी रख डोली नी माए मेरी, अज दी घड़ी रख डोली नी मां। डोली च लगड़े हीरे नी मां, सानू विद्या करेंदे साडे वीरे नी मां। इन्हां वीरां नूं तू फिर मिलावीं खुदा साडी, अज दी घड़ी रख डोली नी माए मेरी, अज दी घड़ी रख डोली नी मां।
वैसे तो इस हाई प्रोफाइल शादी में कैप्टन Amarinder सिंह के मंत्री, विधायक, प्रदेश के सांसद और कई नेता दिखाई दिए। हालांकि पूरी शादी के दौरान CM साहब का यही अंदाज चर्चा का विषय बना रहा। Viral Video में Amarinder सिंह के साथ उनकी पत्नी और पटियाला की सांसद प्रनीत कौर भी दिखाई दे रही हैं। आपको बता दें, कैप्टन Amarinder की पोती सहर इंदर कौर की शादी रविवार को दिल्ली में हुई। दिल्ली के बिजनेसमैन आदित्य नारंग से सहर इंदर ने सिख रीति रिवाजों से शादी की। शादी को भले ही सादगीपूर्ण तरीके से रखा गया हो, लेकिन इसमें पहुंचने वाले मेहमानों ने इसे बेहद हाई प्रोफाइल बना दिया। बता दें, शादी की खुशी में पार्टियों का सिलसिला 4 मार्च तक रखा गया है। आपको ये वीडियो और Punjab के मुख्यमंत्री Amarinder सिंह का ये अंदाज कैसा लगा, कमेंट करके हमें जरूर बताएं।